अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज ही हम बनाने लगे हैं cake rusk. बहुत महंगे हैं जो कि मार्केट में, लेकिन घर में हम बनाएंगे। पहले से मौजूद चीज़ें जो कि घर में, हर घर में मौजूद होती हैं। बहुत मज़ेदार, क्रिस्पी और फुल dry cake rusk बनकर तैयार होंगे। परफेक्ट recipe है, बग़ैर ओवन के बनाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं recipe को। कोई भी एक मेजरिंग कप रख लो, ठीक है। जैसे मैंने ये वाला कप यूज़ किया है, हाफ़ कप ऑयल है, एक कप चीनी है और डेढ़ कप मैदा है, ठीक है। इसी कप की रेशो रखी है मैंने, हाफ़ कप ऑयल, एक कप चीनी और डेढ़ कप मैदा। सारी चीज़ें घर में पहले से मौजूद होती हैं। कोई सा भी एक सांचा ले लो, कोई सांचा अगर बेकिंग वाला नहीं है तो जिसमें बर्फ़ जमा के रखते हैं वो वाला सांचा ले लो। उसको हम ग्रीस कर लेंगे पहले और थोड़ा सा ऊपर मैदा डस्ट करके हम अपने सांचे को प्रिपेयर करके रख लेंगे। बेकिंग का एक असूल होता है, पहले सारी चीज़ें इकट्ठी करके रख ली जाती हैं ताकि इसको जब हम मिक्स कर लेना तो फिर हमने इसको रेस्ट नहीं देना होता कि पहले एक चीज़ इकट्ठी करें फिर दूसरी चीज़ पकड़ें, ऐसे नहीं करना, ठीक है। ये जी अब half tea spoon baking powder और एक चुटकी नमक मैदे में शामिल करके ड्राई चीज़ों को अलग करके साइड पे रख देंगे। अंडे तीन जो थे उसको मैंने ब्लेंडर में डाल के अच्छी तरह से बीट कर लिया है। Thirty seconds to one minute आप इसको बीट कर लो। अब इसमें हम शामिल कर देंगे हाफ़ कप ऑयल और एक कप चीनी, जिसको पहले मैंने मिक्सर जो होता है ना उसके अंदर चला के हल्का सा पाउडर बना लिया उसका, जिस तरह भी आप देख रहे हो। जिस मिक्सर में घर में हम गरम मसाला वगैरह पीसते हैं ना, उसी में आप इसको चीनी को पीस लो। एक कप के करीब ये चीनी है, इसको हमने इसमें शामिल कर दिया। परफेक्ट मीठा बैठेगा इसके अंदर। ये जी हमने सारा कुछ शामिल कर दिया। इसमें अब हम साथ ही शामिल कर देंगे दो कतरे वनीला एसेंस के। इसमें एसेंस तेज़ नहीं करना, नहीं तो वो बिल्कुल केक जैसा फ्लेवर देने लग जाएगा, हमने इसको वैसा नहीं बनाना, ठीक है। अब ये सारी की सारी चीज़ों को हमने कर लेना है ब्लेंड अच्छी तरह से और एक अलग बाउल में हम निकाल लेंगे ये सारे लिक्विड को, जिसमें अंडे, ऑयल, चीनी और वनीला एसेंस है, ठीक है। ये अब हमने सारा कुछ निकाल लिया है एक अलग बाउल में। अब क्या करेंगे कि चार चम्मच इस खुश्क मैदे के, जिसके अंदर हमने half tea spoon baking powder और एक चुटकी नमक शामिल किया था, इसके चार टेबल स्पून लेंगे और इस मिक्सचर में ऐड करके इसको हल्के हाथ से हमने घुमाना है और एक ही डायरेक्शन में घुमाना है, ठीक है। इसके नहीं तो ना लम्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे। एक ही डायरेक्शन में घुमाते घुमाते इसी तरह हम करेंगे कि थोड़ा सा ड्राई बैटर ऐड करेंगे, फिर मिक्स करेंगे, फिर थोड़ा सा ड्राई बैटर ऐड करेंगे। तीन स्टेप्स के अंदर मैंने इसको कंप्लीट किया था, ठीक है। जब तक हम ये काम करें तब तक मैं आपको याद दिला दूं कि यूट्यूब की इस बड़ी सी दुनिया में छोटी छोटी आसान रेसिपीज़ और रेमेडीज़ वाला चैनल आप गुम ना कर दें, उसके लिए ज़रूरी है अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, रेड बटन को क्लिक करें, बेल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी दोस्ती थोड़ी ज़्यादा मजबूत हो सके और आने वाली कोई भी नई वीडियो आप मिस आउट ना करें। डेली रेसिपीज़ अपलोड करती हूँ, रमज़ान की बहुत सी रेसिपीज़ हैं जो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं, उनको भी चेकआउट कर लेना। ये जी येलो फूड कलर है, अगर आपके पास लिक्विड वाला वो भी यूज़ कर सकते हो। मैंने टू पिंच के करीब इसके अंदर ये येलो कलर शामिल किया, इससे बहुत खूबसूरत कलर आता है cake rusk का। अगर आप नहीं करना चाहते शामिल तो भी ठीक है, अगर कर लोगे तो ज़रा कलर खूबसूरत हो जाएगा। ये जी सारा बैटर अच्छी तरह से मिक्स हो चुका हुआ है। इसकी कंसिस्टेंसी जो है थोड़ी थिक होनी चाहिए, ठीक है। अगर पतली कंसिस्टेंसी होगी ना तो वो बहुत ज़्यादा पफी सा केक बनेगा। हमने इसको ज़्यादा पफ नहीं करना, हमने इसको थोड़ा डेंस रख के बनाना है।
उससे क्या होगा, हमारे cake rusk उतने ही अच्छे क्रिस्पी बनेंगे, ठीक है। ये अब हमने सारे के सारे बैटर को इसमें पोर कर देना है अच्छी तरह से और इसको छटक छटक के हमने लेवल बराबर कर लेना है ताकि जो भी एयर बबल्स हैं वो निकल जाएं और जो cake rusk है वो हमारे प्रॉपर शेप के अंदर आएँ। अगर आप केक वाले सांचे के अंदर बनाना चाहते हो तो भी ठीक है, वो थोड़े चौड़े वाले cake rusk बनेंगे। जिस तरह से इस सांचे में मैं बना रही हूँ वो थोड़े पतले पतले और लंबे वाले cake rusk बनेंगे। ये जी बगैर ओवन के हम बेक कर रहे हैं, कोई भी एक स्टैंड रख लो, गरम करेंगे 10 मिनट के लिए पहले फुल फ्लेम पे रख के, उसके बाद हमने इसको सिर्फ और सिर्फ आधे इंच की आग के ऊपर रख कर 40 मिनट तक बेक करना। अभी मैं आपको आग भी दिखा देती हूँ कि आपने आग कितनी रखनी है। 40 मिनट तक हम इसको बेक करेंगे, फिर हम अपना केक निकाल लेंगे। आपने चेक कर लेना है टूथपिक डाल के, अगर टूथपिक क्लीन आती है आपकी इसका मतलब है केक बेक हो चुका हुआ है, और अगर क्लीन नहीं आती है तो आपने उसको 10 मिनट और दे देने हैं, ठीक है। 50 मिनट टोटल लगेंगे और केक हमारा परफेक्ट बेक हो जाएगा। जिस तरह अभी आप देख रहे हो ज़बरदस्त बेक हुआ है, बिल्कुल जिस तरह हमें चाहिए था, क्योंकि cake rusk के अंदर हमें फूला हुआ केक नहीं चाहिए होता, cake rusk में हमें थोड़ा डेंस केक चाहिए होता है। साइड जिसने छोड़ दी हुई है और बहुत बहुत आराम से ये अलग हो जाएगा, कोई पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई बटर पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही निकल आएगा इसमें से। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। पहले हमें इसको ठंडा करना है, ठीक है, ठंडा करना मस्ट है। इसको तकरीबन 20 मिनट पड़ा रहने दो। ये मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह अगर आपकी टूथपिक क्लीन आती है ना तो इसका मतलब है कि आपका केक बेक परफेक्ट हो चुका हुआ है, ठीक है। इसको हमने 20 मिनट का रेस्ट देना है ठंडे होने के लिए। उसके बाद कोई भी जो केक रखने वाला गत्ता होता है ना, वो गत्ता ले लेंगे, उसके ऊपर हम इस केक को पलटा लेंगे। बहुत आराम से ये इसके ऊपर निकल आएगा, बिल्कुल भी चिपका नहीं हुआ। मैं थोड़ा गरम गरम में काम कर रही थी क्योंकि मुझे शूट करना था। आप इसको अच्छी तरह से टाइम दीजिएगा ठंडा होने के लिए, ठीक है, उतना ही ईजी हो जाएगा आपको cake rusk को हैंडल करना। ये जी अभी आप देख लो, बेशक केक गर्म है लेकिन इतनी आराम से ये निकल आया इसमें से, परफेक्ट नीचे से कलर आया इसको और ऊपर से भी इसका वो गोलाई नहीं आई है। जिस तरह अमूमन केक बेक करते हुए सेंटर में इकट्ठा हो जाता है ना, वो यही ट्रिक है कि आपने उसको अच्छी तरह से छटक लेना पहले, जो आपका सांचा है ना, जब आपने कच्चा डाला है, परफेक्ट हर तरफ से इसकी थिकनेस है, परफेक्ट बेक हो चुका हुआ है। अब हम इसको स्लाइसेस कट कर लेंगे जितने हमने cake rusk बनाने हैं, ठीक है। बिल्कुल एक साइज़ के रख के कट कीजिएगा, शार्प नाइफ़ यूज़ कीजिएगा, नहीं तो इसकी शेप बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। शार्प नाइफ़ सिर्फ और सिर्फ इसकी शर्त है और कुछ भी नहीं, ठीक है। ये अब हम एक साइज़ के सारे के सारे cake rusk कट कर लेते हैं। इसी तरह अगर आप नान खताई बनाना चाहते हो घर में, उसकी भी रेसिपी अपलोडेड है चैनल पे, वो भी चेकआउट कर लेना। और भी बहुत से डिज़र्ट्स हैं, गाजर का हलवा, मूंग दाल का हलवा, बहुत सी रेसिपीज़ हैं, ज़रूर चेकआउट करना। मैं आई बटन में भी लिंक कर दूँगी और डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूँगी। ये चीज़ साइड्स वाले हैं, इनको साइड पर कर लेते हैं ज़रा खूबसूरती के चक्कर में, बाकी ये भी बेक होंगे, ठीक है। अब हम इनको सेंटर से कट लगाएंगे और एक लेवल के सारे cake rusk हमारे बन के तैयार होंगे। अच्छा, अब इसका टिप क्या है कि इसने क्रिस्पी कैसे होना है। कोई भी एक ढक्कन ले लेंगे, कोई भी एक बर्तन ले लो जिसके ऊपर हमने अब इसको ड्राई करना है, ठीक है। उसके अंदर हम इसको सीधी सीधी लाइन लगाएंगे, इतना फासला रखना है कि इनको अच्छी तरह से हीट लग सके, ठीक है। एक दूसरे के साथ जोड़ना नहीं है, थोड़े से फासले पे रखेंगे, आगे आप देखना। 20 मिनट एक साइड से, फिर खोल देंगे और साइड को टर्न कर देंगे 20 मिनट से एक साइड पे। बिल्कुल दम वाली जो आग होती है ना, उस आग पे आपने ये काम करना है। इस तरह आप देख लो, फासले फासले के ऊपर रखेंगे हम सारे पीसेस को ताकि अच्छी तरह से इसको हीट लग सके।
आपने ओवर क्राउड नहीं करना है इसको, टाइम लेके बनाएं, लेकिन ये इतने मज़े के, इतने परफेक्ट cake rusk बनते हैं, फुल क्रिस्पी होते हैं जैसे बाज़ार के होते हैं। बाज़ार वाली कीमत आप चेक करो cake rusk की और घर का देखो, घर के अंदर हर चीज़ ऑलरेडी अवेलेबल होती है, सिर्फ और सिर्फ हमने बेक करना है इसको, ठीक है। ये जी 20 मिनट दोनों तरफ से सेक लगाने के बाद हमारे cake rusk माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलर के साथ फुल क्रिस्पी और बहुत प्यारी खुशबू के साथ बनकर तैयार हैं। ये थी जी आज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। मैं उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मस्त लाइक कर दें, कोई भी प्यारा सा कमेंट छोड़ दें, कुछ पूछना है तो पूछ लें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़रूर विजिट कीजिएगा, बहुत सी रेसिपीज़ अपलोडेड हैं, चेकआउट कर लेना। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।